Solid Waste Management के एक्षेत्र में ये भारत का पहला शिक्षन केंद्र है बेंगलूरू की HSR कॉलनी के केंद्र में स्थित स्वाच ग्रे कलिका केंद्र एक experiential भीनपाक है जहां कच्रे को सही तरीके से प्रबंदित करने का मुल्यवान अभ्यास सीखा जा सकता है उसे खाद में तब्दील करके हम अपार्टमेंस में रहने वाले लोगों को खाद बनाने की पूरी प्रक्रिया सिखाने के लिए आमंत्रित करते हैं उनमें आत्मविश्वास जगात में और जरूरत पढ़ने पर इस प्रक्रिया को सीखने में उनकी मदद की उद्देश से उनके साथ पूरी तरह से शामिल होते हैं तो इन अपार्टमेंस निवासियों ने इस प्रक्रिया को सीखने के बाद खुद से हाद बनाना शुरू कर दिया यह सब एक तरह से दी-सेंट्रलाइस प्रोसेसिंग को बढ़ावा देना है और ऐसा कराने के लिए हमें धुरूरत दे इस तरह के शिक्षन केंद्रों की ताकि लोगों को इस बाद पर भरोसा दिलाया जा सके कि वो अपने घरों की बालकनियों में भी हाद बना सकते हैं लैंद्फिल्स से कच्रे के बोज को कम करना स्वच ग्रे अभ्यान का मुख्य उदेश है ये अभ्यान इस विजन को लेकर भी चलता है कि लोगों को अपने शहर, अपने अपार्टमेंट्स और अपने घरों को हरा भरा रखने में अपने समय का योगदान करने के लिए प्रेरिद कर सके हमारा उदेश है कि अपने प्रयासों से हम कच्रे को खाद में तबदील कर उसका रुख सकारात्मिक दिशामें कर सकें क्योंकि इसके लिए रसोई घरों के कच्रे का इस्तिमाल किया जा सकता है और ऐसा करके हम लैंडफिल्स का बोज़ कम कर सकते हैं हमारे आसपास के पार्कों में सडकों पर हर जगा पेड़ हैं और देखा जाए तो इन्हें अच्छी खाद मिल ही नहीं पाती रसोई घरों के इस और्गानिक मेटर से ये पेड़ नया जीवन पा सकते हैं हमें ऐसा जरूर करना चाहिए HSR लेयाउट में बहुत सारे पार्क्स और पेड़ हैं दरसल ये हर वाट्स में हैं और इन सभी को शहर की रसोई घरों से निकले और गैनिक कच्रे की खाद से पोशित किया जा सकता है दरसल हम सभी को सोशल वर्क के लिए कुछ समय जरूर निकालना चाहिए हमारी सोसाइटी को जादा से जादा वालंटियर्स की जरूरत है हर सब्ता महज कुछ घंटे भी अगर हम सोशल वर्क के लिए निकालते हैं तो यह वाकई एक बड़ा बदलाव ला सकता है स्वच ग्रे कलिका केंदर में और्गानिक किचन वेस्ट को उसके मूल रूप से अलग करने के सिखाए गए 20 तरीकों के साथ प्रयोग करने की अनुमती मिलती है जो लोग यहां आते हैं और इन विधियों को सीखते हैं वो एक ऐसे कमपोस्टिंग मेथड को चुन सकते हैं जो स्पेसिफिक सिच्वेशन में उनके लिए सबसे बहतर हो